हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है आज है सत्रह तारीख और कल है होली, तो आप सभी लोगों को हमारी तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आप होली वाला फ़ोटो बनाना चाहते हैं तो आप कैसे बनाएंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एक होली वाला फ़ोटो बना के रखा हूँ, मतलब कुछ ऐसे ही बस जस्ट एक सेकेंड में बनाया था। तो मैं आपको दो एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, दोनों एप्लीकेशन की मदद से आप बहुत ही मज़ेदार होली का फ़ोटो बना सकते हैं। अगर आप किसी के पास शायरी भेजना चाहते हैं या तो आप व्हाट्सअप में होली वाला शायरी स्टेटस लगाना चाहते हैं तो वह भी आप लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, जान लेते हैं कि हम होली का फोटो कैसे बनाएंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना, लाइक पर क्लिक कर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। और आपको comment सेक्शन में आना, यहाँ पर एक प्यारा सा comment करना है happy holi, और आप यह भी बताना comment सेक्शन में आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है, फटाफट बता देना। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में आपको जाके सर्च करना है होली फ़ोटो एडिट ऐप। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, आप देख सकते हैं एप्लीकेशन का पूरा लाइन लगा हुआ है। तो इसमें से कुछ एप्लीकेशन अच्छे तरीके से काम करती है, कुछ एप्लीकेशन काम भी नहीं करती। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फाइव की रेटिंग है, तो ये एप्लीकेशन अच्छा होगा। तो आपको रेटिंग के हिसाब से डाउनलोड कर लेना। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा हूँ, चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो आपको अपने हिसाब से इंस्टॉल कर लेना है। अब आप देख सकते हैं कि जैसे मैं एप्लीकेशन ओपन किया, यहाँ पर चार ऑप्शन आ चुका है। पहला है पोस्टर का, तो सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब हमको अपना फ़ोटो सेलेक्ट करना है, तो चलिए यहाँ से हम अपना एक कोई फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमने यह वाला ले लिया, तो आपको यहाँ से क्रॉप करना है। अब आपको यहाँ पर नाम लिखना है, जैसे मैं लिख देता हूँ happy holi. नेक्स्ट, तो यहाँ पर ऐड आएगी, ऐड को हम कट कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक मस्त वाला फ़ोटो वाला शायरी वाला happy holi का बनके तैयार हो चुका, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप इसे सेव करना चाहते हैं तो आप इसे नीचे क्लिक करके सेव पर सेव कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे हमने सेव पर क्लिक किया, यहाँ पर एक ऐड आएगी और यह फ़ोटो सेव हो चुका है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप काफ़ी कमाल का एक, ओ भाई, आप देख सकते हैं कि जैसे मैं Hindi पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर जो शायरी है वह नेक्स्ट होते जा रही है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो आप शेयर पर क्लिक करके इसे अपने व्हाट्सएप, Facebook पर शेयर भी कर सकते हैं। जैसे मैं अपने व्हाट्सएप में लगा लेता हूँ स्टेटस। ओके, तो आप देख सकते हैं कि हमने सेट कर दिया व्हाट्सएप में स्टेटस। तो आपको यहाँ पर बहुत सारे आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड भी चेंज हो गया, तो आप बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं, शायरी भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ से अगर आपको इंग्लिश में करना है तो आप इंग्लिश में कर सकते हैं, Hindi में करना है तो Hindi में कर सकते हैं। शेयर सेव का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से सेव कर सकते हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो हम बैक आते हैं।
अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा फ्रेम का। तो अगर आप फ्रेम में अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे फ्रेम हैं। जैसे मुझे इस वाले फ्रेम में अपना फ़ोटो लगाना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपना एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। काफ़ी आसान है, काफ़ी सिंपल है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि हमने एक फ़ोटो सेलेक्ट किया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा फ़ोटो आ चुका है। happy holi आप देख सकते हैं। अगर आप ड्रॉ करना चाहते हैं, फ़ोटो में कुछ कलर लगाना चाहते हैं तो आप कलर भी लगा सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। ओके, तो यह डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो फिलहाल हम बैक आते हैं। तो आपको कलर लगा के सेव पर क्लिक करके इसे सेव कर लेना, फिर आप इसे स्टेटस लगा सकते हैं या तो अपने दोस्तों को सेंड कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा होली एसएमएस का। तो जैसे आप क्लिक करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर होली एसएमएस आ चुका है। Hindi में भी है, इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से होली एसएमएस भी किसी के पास सेंड कर सकते हैं। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर शेयर का ऑप्शन आ जाएगा, नेक्स्ट का आ जाएगा। तो आप नेक्स्ट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कोई नहीं। तो फिलहाल मैं बैक करता हूँ, ठीक है, आप समझ गए होंगे। बाकी यहाँ पर एक इफेक्ट का ऑप्शन है, वहाँ पर जाएंगे तो आपको और सारे फीचर मिलेंगे। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एक और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा हूँ। तो चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ। तो वही सारा सिस्टम यहाँ पर भी आपको फ़ोटो सेलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पर एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इधर है, हमने फ़ोटो सेलेक्ट किया, आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर, सॉरी, आपको यहाँ पर नीचे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो अगर आप एक होली का मज़ेदार फ़ोटो बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने चश्मे लगा ली और यहाँ से आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पर अगर आप हाथ का पंजा लगाना चाहते हैं, सॉरी, अगर आप हाथ का पंजा लगाना चाहते हैं अपने गालों पर तो आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप हाथ का पंजा लगाना, उसके बाद में आप गॉगल्स लगाना ताकि हाथ का पंजा नीचे रहे। अगर आप इसे अपने शर्ट पे लगाना चाहते हैं, टी शर्ट पे लगाना चाहते हैं, तब भी आप लगा सकते हैं। ओके, आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर कई सारे कलर मिल जाएंगे, इसे भी आप लगा सकते हैं अपने गालों पर, जहाँ पर भी आपको लगाना है अपने हिसाब से, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत सारी, बहुत सारे यहाँ पर कलर आपको मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अब अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप अपने व्हाट्सएप पर, Facebook पर, इंस्टा पर शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन, वैसे तो आपको बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, आप ट्राई कर सकते हैं। video pasand आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।